आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे election bonds और election की sanctity को लेकर जिसके बारे में ADR ने सुप्रीम कोट में अरजी पेश की वी है अज इसकी सुनवाएं बहुत दिन से हो रहा है और पिछले छे महीना करीब करीब डीप स्लीप में है जगदीप आप इसके ADR के तरफ से आपने रिट पिटिशन दायर किया है सुप्रीम कोट में और इसके बाद इस वक्त जो है अभी पर रीसेंट जो की context है जो खुलासा हुआ है अभी नितिन सेटी का कमोडर बत्रा की RTI का अंजली भरदवाज का जिसके बारे जो RTI पिटिश जिसके बारे में नोटिंग्स फाइल के निकली हुई है तो इससे लग रहा है जो सुप्रीम कोट जो कहा था कि एक sanctity of the electoral process के बारे में बहुत गहराशक पैदा करता है ये सही है क्योंकि यही नोटिंग्स नहीं दिखाता है देखिए ये नोटिंग्स ने बड़ा अच्छा एक कांग किया है जब ये स्कीम चालू हुई थी पारलिमेंट में बाशन देने के बाद सुपा बजट स्पीच के बाद वित्त मंतरी ने अफटनून में एक मीडिया इंटरेक्शन किया था बजट पे उसमें उन्होंने कहा था कि इलेक्टोरल बांड्स विल बी इन दी ने अनॉनिमिटी और ट्रांस्पेरेंसी ये दोनों एक अठे कैसे हो सकते हैं परस पर विरोधी है तो ये काम तभी से शुरू हो गया था अब ये जो फाइल नोटिंग कवंडोर बत्रा अंजली भार्दवा जो एनके टेशन आइटने निकाली हैं और नितन सेटी ने उनके ब पर दो चीज है एक तो है जो बात कही गई थी और एक बात अरुजेटली उस वक्त कहे थे कि ये इलेक्शन को पूरा करप्शन से मुक्त कर देता कर देगा और ये पता चल गया कि छे हजार क्रॉर सचमुच पूरा इलेक्शन में करप्शन मुक्त हो गया क्योंकि 95 बिपक्श है वही तो करप्शन सिर्फ करता है ता तो एक तो है उसलिए वो फोर्स कर सकते हैं लोगों को पैसा देने के लिए अपने लिए पर ये जो जैटली का था एनॉनिमस कर देंगे और दूसी बात थी कि हमने बलैक को वाइट कर दिया तो ये तो साफ हो गया कि काला धन की इस इस्तमाल जो है नहीं हुआ है क्योंकि वाइट में खरीदा गया है पर आम जंता से छुपा के रखा गया है किस के पास गया और किस ने दिया दोनों चीज छुपा के रखा गया ने कि ये कहना के काला धन इस्तमाल नहीं हुआ क्योंकि बैंक के तुरू खरीदा गया ये बात सही नहीं है सुप्रीम कोट के जज ने सुप्रीम कोट की हेरिंग में अटॉनी जैनल को ये समझाने की कोशिश की और उन्होंने ये कहा कि एक आदमी के पास बहुत सा कैश है वो किसी एक देश में जाता है जहां बैंकों के बारे में कोई ज्यादा कानून नहीं है और वो कैश जबा कर देता है फिर उस देश से वो दूसरे देश में जाके एक और बैंक अकाउट खोलता है वहां भी बैंकों के बारे में कोई ज्यादा कानून नहीं है तो ये बैंक से पैसे वहाँ आ गया एंड ये जड़ साहब ने कहा कि ऐसे ही चार-पांच देशों में वो ले जाता है और फिर छटी ट्रांजेक्शन जो होती है वो स्टेट बैंक अव इंडिया में आ जाता है अब ये सफेद है कि काला है ये किसको बालू तो इसी बात शेल कंपनियों वो देखिए बहुत किस्से हैं पहले होता था कि कोई भी कंपनी जो किसी पॉलिटिकल पार्टी को पैसा देती है उसके बारे में दो प्रावधान थे एक तो ये के साले साथ प्रतिशत जो मुनाफ़े के साले साथ प्रतिशत से ज़्यादा नहीं देता है अब नहीं देता है दूसरा यात है कि जिस company को पैसा दिया जाएगा ना जिस political party को पैसा दिया जाएगा उसका नाम और वो कितना पैसा दियाएगा अमाउंट ये बताने पड़ेंगे ये दोनों प्रोविजन electoral bonds की scheme के अंडर हटा दिये गए हैं तीसरी बात भी थी कि कोई foreign company पैसा नहीं दे सकता अब foreign company की अगर subsidiary है तो इंडियन company हो गया क्योंकि ये बानी बिल्ट उसी पार्लिमेंट में आप जैकली साब में किया था वो एक दूसरी कहानी है एक हमारा केस FCR पे भी चल ला है जिसमें बीजेपी और कांग्रेस को दोशी करार दिया हाई कोट ने और उससे बचले के लिए पहले इन्होंने FCR Act को बदला फिर पता लगा वो तो 2010 वाला Act था और गरबर तो 1964 वाले Act में हुई थी तो अगले बज के जरिये किया नहीं बट 1976 वाला Act 2010 में खत्म हो गया था उसमें 2010 वाले Act में एक सेक्शन है that FCR in 1976 is here by repeat तो जो कानून है ही नहीं उसको आप कैसे उसको कैसे मन करेंगे मैंने तो कहीं लिखा है कि ये ऐसा हो गया कि जैसे एक आदमी आठ साल पहले मर गया था लेकिन आज उस पर नी रिप्लेस्मेंट कर दीजे ये तो विलकुल अजीब बात है तो वो FCR वाली दूसरी वो बात है लेकिन वो शामिल भी है पर इस पर ये बनता है कि विदेशी कंपनी कभी पहले पोलिटिकल इंडिया किसी पोलिटिकल पार्टी को पैसे नहीं दे सकते हैं पर अब य इतना पैसा देने चाहो आप दे सकते हो अब बॉन्ड के जरीए उसके कोई हिसाब नहीं होगी ना कि इसके बारे में जानकारी किसी को दी जाएगी तो अगर इस चीज को देखें कि सत्तारूर पार्टी का ये समझ था कि इसके जरीए हम ज्यादा तर पैसा हम ही ले पाएं इसके बाद फाइनान्स मिनिस्ट्री ने भी ये कहा ता पब्लिक कंसल्टेशन होनी चाहिए और पुलिटिकल पार्टी इसको इस पे कंसल्ट करना चाहिए तीनों चीज नहीं हुआ एक तो ये था और दूसरी बात है कि जो जर्ब बैंक ने कहा था कि इसको सिर्फ चार बा बेशने चाहिए सिर्फ प्री डिटर्मिंट टाइम पे दो हफ़ता बेशने की बात होनी चाहिए और किसी वक्त नहीं ये भी प्रावधान जो है सरकार ने नहीं बाना नहीं ये स्कीम में है इसका उलंगन किया गया उलंगन किया गया देखे बज़दार बात तो ये है या दुखत बात तो ये है कि जो रजब बैंक और इलेक्शन कमिशन ने कहा वो नहीं किया एक स्कीम अनाउंस हो गई उस स्कीम में जो जो लिखा है आपने स्वाम में उसमें ये चार विंडो थे लेकिन जब करनाट का इलेक्शन आया तो जो कागजों में निकला है वो तो ये कि प्रदान मंतरी कारियाले से आदेश आया कि एक और विंडो खोल दो तो फाराइज मिनिस्टी ने कहा कि ये स्टेट इलेक्शन के लिए नहीं है तो सरफ नाशनल इलेक्शन के लिए है उन्होंने का ने ने इसमें कुछ थोड़ा से डाउट है आप खोल दो तो जो स्कीम अपने आप बनाई थी उसका भी उलंगन हुआ दो बार कम से कम करनाट का और फिर एक और स्टेट के कुछ इलेक्शन हुए थे और तीसरी बार हुआ कि एक जो बार थे वो पंद्रा दिन से ज़्यादा हो गए थे उनको फिर कैश करवाएगा तो अपनी बनाई हुई स्कीम का भी पालन नहीं किया सरकार ने ये बड़े अजीब सी बात है दूसरी बात जभी जो आटियाई में जो आया है कि इलेक्शन कमिशन ने इसका विरोध किया थे पर बिनिस्टर अफ स्टेट जो थे उन्होंने पारलेमेंट में वयान दिया था कि इलेक्शन कमिशन से ऐसे कोई विरोध नहीं आया ये भी साफ हो गया कि इलेक्शन कमिशन का विरोध भी सरकार ने पारलिमेंट में छिपाया जो कि एक हिसाब से पारलिमेंट की मानहानी कहा जा सकता है एक हिसाब से नहीं, यह पार्लिमेंट की मानानी है, और अगर विरोधी दलों में कोई हिम्मत है, तो उनको एक प्रिवलेज बोशर लगानी चाहिए उनके खिलाफ, उनके खिलाफ, यह तु सरासर, जूट या गलत बताया, पार्लिमेंट, लाइंग तु दी पार्लिमेंट, कोई चोटी मोटी चीज थोड़ी है, अच्छा अभी छे हजार क्रोर की रकम, जो बॉंड्स आये हैं, जो पार्टियों के गया है, हम सिर्फ मार्च दोहजार अठारह तक ही बता पाएंगे, क्योंकि उसरा 95% बीजेपी के पास गया, तब तक 222 क्रोर आये थे, एक चीज़ है, पार्टियों की, जो इलेक्शन कमिशन के पास इनको देना चाहिए, सुप्रीम कोट के निद्देश के तहत, नहीं सुप्रीम कोट के निद्देश के तहत, तो इनको इलेक्शन कमिशन को बताना था कि कितने बॉंड मिले हैं, वो भी बंद लिफाफे में, ये बंद लि income और income from other sources उसमें एक entry होती है electoral bonds वहां से ये शूजर निकलती है तो यह का मतलब है कि हमें 2020 मार्च तक ही पता चलेगा मार्च तक नहीं पता चलेगा मार्च के बाद पता चलेगा मार्च के किता बाद तीन महीना दो तीन महीना तो आपको हमें एक साल और इंत्यार करना पड़ाएगा या 9 महीना इंत्यार करना पड़ाएगा इस चुनाव में जो 6 इत्ते हजार कvalue करच हुए है and India is one of the most expensive elections in the world पीशले election कहा गया अमेरिका की election से भी हिंदुस्तान कि जर्रिल लेक्शन में खर्चा ज्यादा हुआ है और उसका एक भारी रकम अब निकल के आ रहा है कि एलेक्शन के बॉंड्स के जरीए हुआ एक मैं आपको बात ये बता दूँ कि भारी रकम का मतलब क्या है एलेक्शन में टोटल खर्चा कितना हुआ इसका कोई ओफिशल सर कारी रिलाइबल डेटा नहीं है एक एस्टिबेट सेंटर फर मीडिया स्टाजी ने निकाला था साथ हजार करोड़ शाथ हजार में छेजार तो दस परतिशत ही हुआ है लेकिन इससे ये पता लगता है कि कितना बे इंतहा पैसा और चलो भाई अगर ये भी मानने के इलेक् करोड तबन हजार करोड है वो काना से आया तो इलेक्शन में खर्चा बे इंतहा होता है और गलत चीजों पर खर्चा क्यों होता है कि जो इलेक्शन में चुनाब प्रचार करने के लिए जो तरीके हैं जो जिनके करने की इजाज़त है उनका पैसा तो अकाउंट में निका जाते हैं लेकिन इलेक्शन तो जीते जाते हैं उन कामों पर जो कानूनी राधत ही नहीं है इस चीज को अगर देखे छे हजार क्रोर जो पुलिटिकल पार्टी ओफिशिली खर्चा कर सकती है वो एक यह यह एलेक्शन बार्ड उसमें जा रहा है इस इस वाट तो पुलिट जस फ़र अर्गूम सेक लेकिस टेक तेट ओफिशिली सिक्स थाउसन क्रोर्ड इंकम आनफिशिल चीज तो छोड़ देते हैं वो तो हर सतर पे होता है अगर यह भी है कि हर पार्टी अलग अलग तरीके से करते हैं कुछ कहेंगे कि हम चंदा लोगों से कठा करके उन से करव कुछ कहेंगे कि हमारे बड़े दोस्त मित्र हैं वो खर्च कर देते हैं हमारे लिए यह सब चीजे छोड़ देते हैं यह कॉर्पोरेट कैपिटल आ रही है छे हजार क्रोड की इन्वेस्मेंट एक हैं तो पॉलिटिकल पार्टिस पे के लिए आ रही है और खास तोर से सत्ता रूर के लिए तो उसके कैपिटलिस्ट जब खर्च करता उसके कुछ रिटर्न सब कैपिटल भी होता है तो रिटर्न सन्कैपिटल क्या क्या देख सकते हैं रिक्रानाद क्यापिटल जो है वो लाइसेंस के तुरू मिलता है और तो साल बहुत सारे चीज लाइसेंस पर्मिंट राज तो खर खतम हो गया तक रहते हैं लेकिन अभी भी है उसके लावा जो रिटरन ऑन इंवेस्मेंट होता है कि किसी कानून में छोटा सा तबदीली कर दी अब ये टेलेकॉम इंडिस्ट्री का किस्सा चल रहा है ये सुनाया कि कोई काल ट्रांसफर चार्ज या कुद होते थे वो आठ पैसे से तीन पैसे कर दी है उसमें एक के तो पहबारे हो गए और दो बिलकुल बैड़ गए तो ये जो छोटे आसर बहुत जादा पड़ता है और इनका पता ही लगता है जब होता है जञता सी बात की लेकिन इस तरह के काम पिर सरकार करशती एफ और को बताना चाहता हूँ एक तो है जिसे आज कहते हैं कि इडी इसको आब किसी नहे कहा एक सी बियाई की वारिश्टट अधिकारी नही आप पर केसेश की च्छानभीन हो सकती है और इसके लिए पर पैसे हो सकते हैं तो एक तो यह होता कुईट प्रो को जो कहते हैं अब दूसरी बात दूसरी बात लोंस अब तो NPS बहुत बड़ गए हैं तो एक चीश तो यह है कि स्टेट बैंक से लेकर दूसरे बैंक से उनके पैसे बहुत सारे नीजी कंपनियों में लगा हुआ है तो उसका भी एक बहुत बड़ा असर हो सकता है कि आपने रिटर्न ऑन कैफिटल के रूप में लोन्स इनको दिलाएं। लोन्स दिलाते कि भी एक बड़ी लंबी कहानी है कि ये एन पीए कैसे बनते हैं। मेरा ये मानना है कि जो सरकारी बैंक हैं बड़े बड़े बैंक हैं बहुत बड़े बड़े बैंक हैं उनके जो जेनरल मैनेजर, चेरमेन, मैनेजिंग डिरेक्टर जो लगते हैं वो कोई बेवफूस तो नहीं होते हैं हमारे जैसे। वो बड़े पुराने बैंकर होते हैं, तजर्बेकार, समझदार, बड़ा इंटेलिजन्ट तो मैं ये सोद रहा था कि उनको ये उन्होंने ऐसे गलत लोन क्यों ने दिये हैं। तो गलत लोन देने के दो ही कारण हो सकते हैं। एक तो कि मैनेजमेंट ने गलती की। दूसरा ये के उसके उपर कुछ ऐसा दबावाया कि उसको ये गलत लोन देना पड़ा। तो ये दो तरीके हो गए पहला तरीका यह है कि अगर management ने गलती की और management incompetent है तो उसको लगाता कौन है सरकार लगाती है राजनितिग लगाती है तो ऐसे नाकाबिल लोगों को ऐसी position पे लगाना इसका जिम्मेदार भी सरकार और political party है और अगर pressure डालके किसी को दिलवाए तो वो जाहिर है तो जब ये किस्ता शुरू में रगराब राजनितिग के टाइम पे शुरू आता तो मैंने इंडिन एक्स्विशन शायद एक लेक लिखा था कि अगर सरकार चाहे तो जो बैंकों के senior management के लोग है उनसे पूछे कि तुमने ये क्यों किया और उनसे पूछे ऐस सिच्वेशन में कि उनको ये यकीन हो जाएंगे नहीं बताएंगे तो वो जिल जाएंगे उस आलत में वो बताएंगे और वो फिर यही बताएंगे कि फलाने राजनितिग ने का फलाने ने का इसलिए वो investigation कोई करता ही नहीं तो जनता का पैसा जो है वो इस तरीके से लोन दिल्वा दिजिए इस केन अलसु बिए पार्ट अब नहीं बिल्कुल यह जो हुआ था कि जो बॉंड एक्सपायर हो गए थे इनको कैश करने के लिए क्यों आदेश मिला कुछ इसके पीछे एक मिस्टरी तो है और वो क्या है यह तो वही बता पाएंगे वक्त बताए लास्ट सवाल आपका यह है इलेक्शन बॉंड बे अभी जो आया कि छे हजार क्रॉर की रकम कलेक्ट की गई है किसके पास गई है अभी तक साफ नहीं है पर कलेक्ट की गई है तो इसका अगला अभी आटिया के तहट यह भी साफ हो गया कि इसका विरोध सरकारी इस तो डो बाडी है जो इस रेगुलेटरी के कमिशन होने के नाते इस पे इन्वाल्वड है तो इसके बारे में अब सुप्रीम कोट में अगला कदम आपका क्या होगा सुप्रीम कोट में हमारा अगला कदम है हम सुप्रीम कोट में अप्लिकेशन वाइल करेंगे ये जो नया सूचना सामने आई है इसको लेके कि ये पता लगा है इससे ये अपरूव होता है कि ये स्कीम जो है ना सिरफ ये खतनाक है और उपेक है बिलकुल ही पता नहीं तो हमारी तो डिमांड सुप्रीम कोटर जी है कि ये इलेक्टरल बाउंड स्कीम को स्टे करें रोक दें और फिर चर्चा हो फिर वो अपना फाइनल फैसला करें लेकिन जब तक फाइनल फैसला नहीं होता ये धानले बाजी चालू नहीं रहनी चाहिए ये ग्राउंड भी इस इस्टाब्लिष्ट है कि इसमें धांगले हुए है आपके कहने के पृष्चा है बिलकुल है बिलकुल रहाइए तो जारा सार जाहर है और चुपरीम कोर्ड ने ये कहा अपने इंटरिम आउडर में 12 अपरायल को कि इस पेटिशन रेज़ेज वेटी इशूज यानि बड़ी वदंदार मुद्धे इस केस में हैं इसे भारी भरकम मुद्धे हैं कि देश के पूरे चुनावी जो कारिवाई है उस पे बहुत गंबीर असर पढ़ता है तो गंबीर असर पढ़ने के बावजूद अभी तक सुप्रीम कोर्ड इसकी आगे कोई सुनवाई नहीं की तक नहीं की और गंबीर असर पढ़ रहा है दिख रहा है कि उसके बाद जेनरल इलेक्शन से इसके बाद ही हुए है तो सुप्रीम कोर्ड के बारे में कुछ कहना ज़रा ठीक नहीं है लेकिन उनको इस पे ध्यान देना चाहिए क्योंकि नहीं दिखान देंगे तो चलेगा यही नहीं दिखान देंगे तो यह होगा कि जो पुझी पती लोग हैं वो सरकार को पूरी तरह करें गेंगे और देश की या दो प्रतिशत या आधा प्रतिशत लोगों के बर्दी से चलेगी और उनको फाइदा होगा और बाकी जन्ता पिसेगी. पिकेटी ने कहा है, from British Raj to billionaire Raj, वो बाके और भी कारियन दित होगा. देखिए ये कैपिटल, अब अमेरिका वगारा में क्या हो रहा है, जो पूंजी पती हैं, वो चलाते हैं सरका, बड़ी कंपनिये राष्ट्रपती को भी कंट्रोल करती हैं. अब खुद तो राष्ट्रपती भी बन रहे हैं. हाँ, बराष्ट्रपती ही बन गए, और ब्रूमबर्ग भी खड़े हो गए हैं, तो फिर यही हो जागा ना, कि देश पूंजी पतीों के लिए है, पूंजी पती उसको जैसे मर्दी इस्तेमाल करें, अपने आपको और अमीर बनाने के लिए, या पैसा विदेश ले जाने क लिए, या कुछ भी, जगदीब हमारे पास आने के लिए धन्यवाद हम आशा करेंगे कि ADR की ये जो कारवाई है, कोट में ये आगे चले, और सफल हो, और हमारी कम से कम electoral process की पैसे जो खर्च हो रहे है, उस पे कुछ लगाम हो, धन्यवाद हमारे साथ होने के लिए, धन्य गमारे साथमादा हुआ करेंप meंदाद चले, दो मता हमारे साथ होने के लिए आख।क दो हमारे साथ हो घ्यां है, कि ये विए स्टाओत। में हमारे सब양 Musta करेंगे से करेंगे समय है.